हेलो my dear friends, कैसे आप लोग? बढ़िया, एकदम बढ़िया ही रहना चाहिए हमारे प्यारे दोस्तों को। तो सबसे पहले मैं आप लोग को कहना चाहता हूं कि ये जो है हमारे प्यारे लाल सुंदरलाल, ये क्लास ट्वेल्थ में हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। क्या है? तो एनिलिन से ethyl amine अधिक क्षारीय होते हैं कैसे, तो इसका व्याख्या करना है। तो एनिलिन का सूत्र होता है सी सिक्स, ठीक है, H five N H two, ये आप लोग को दिख रहा होगा एन एच टू, ठीक है। और जबकि इथाइल एमीन का होता है C two H five N H two, ठीक है। अब इसी का हम लोग एक नक्शा बनाएंगे तो एनिलिन को हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एन एच टू, ये हो गया आप लोग को साइक्लिक, ठीक है, ये हो गया रैखिक। तो कहने का अर्थ हुआ अनुसूत्र हुआ। अब यहाँ पर देखिए इसको हम लोग तोड़ सकते हैं C H three C H two और यहाँ पर एन एच टू, यही हुआ इथाइल एमीन। तो कहने का मतलब इथाइल मतलब ये अल्काइल समूह है, ठीक है, अल्काइल समूह इसमें आ गया है। तो इथाइल में अल्काइल समूह होने के कारण ही यह जो है आप लोग को संभव होगा व्याख्या करना। तो चलिए हम लोग व्याख्या करना शुरू करते हैं। तो बहुत ही आसान शब्द में मैं आप लोग को बताऊंगा। यही मैं बताना चाहता हूं मेरे भाई कि एनिलिन में, ठीक है, क्या लिखूंगा, एनिलिन में, एनिलिन में फिनाइल समूह होता है। क्या होता है? फिनाइल समूह रहता है, रहता है, जबकि, जबकि ठीक है, ethyl amine में क्या चीज में, तो एथिल या एथाइल एक ही हुआ, ethyl amine में, ethyl amine में अल्काइल समूह क्या होता है, एल्काइल समूह या एल्किल समूह भी आप लोग बोल सकते हैं। इंग्लिश में हम लोग इस तरह से लिखते हैं एल्काइल, अल्काइल समूह रहता है जो पॉजिटिव उत्प्रेरक प्रभाव दर्शाता है। पॉजिटिव क्या दर्शाता है मेरे भाई? पॉजिटिव यानी कि धनात्मक उत्प्रेरक प्रभाव, ठीक है, प्रभाव दर्शाता है, दर्शाता है, ठीक है। इतना बात तो आप लोग समझ गए हैं। इसके बाद हम लोग लिखेंगे क्या, इसलिए, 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 बस कैसे हटा के बाद बाकी हटा के क्या लिखेंगे, एनिलिन, क्या लिखेंगे, एनिलिन से, ठीक है, एथाइल या एथिल, एथिल एमीन अधिक क्या होता है, क्षारीय होते हैं, अधिक क्षारीय होते हैं। तो हमारे प्यारे दोस्त आप लोग यहाँ पर समझ गए कि एनिलिन में फिनाइल समूह होता है, ठीक है, और जबकि ethyl amine में अल्काइल समूह रहता है, यानी कि एल्किल समूह रहता है, जो पॉजिटिव उत्प्रेरक प्रभाव दर्शाता है। इसलिए एनिलिन जो है, एनिलिन जो है इथाइल एमीन से अधिक क्षारीय, सॉरी एनिलिन से इथाइल एमीन जो है अधिक क्षारीय होता है। तो आप लोग को ये अच्छा लगा हो तो एक एक लाइक तो बनता है, और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके हमारे भाई आप लोग जरूर शेयर करेंगे, आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन आप लोग एक बार जरूर चेक करेंगे, इसका All Part बीसवा है, ये बीस, सॉरी इक्कीसवां है, ये बीस तक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया All Part करके, और ये टोटल मैं लक्ष्य बनाया हूँ सत्तर का। तो चलिए दोस्तों एकदम प्ले लिस्ट पर भी आप लोगों को मिल जाएगा पूरा। चलिए इतना ही पर best of luck my dear friends, इतना ही पर जय हिंद जय भारत।